Welcome to your YouTube channel Neutron Classes. इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक रहेगा वो टॉपिक रहेगा हमारा child development. ठीक, अब कोई भी जो टीचिंग एग्ज़ाम है तो उस एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो टॉपिक है ये क्या है, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चाहे आप लोग किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो जो उसमें child development का जो ये टॉपिक है उसके ऊपर क्या है, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हमें क्या करना है कि यहाँ पर हमें बच्चे के ओवरऑल development के बारे में बात नहीं करनी है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, स्पेसिफिकली कुछ development से रिलेटेड टॉपिक्स पढ़ेंगे जो कि हमारे क्या है, टीचिंग जितने भी हमारे एग्जाम्स हैं तो उनके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो हमें ऐसा नहीं करना है कि हम बच्चे के ओवरऑल development के बारे में ही हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं कि जो development होता है कि development बेसिकली है क्या और इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है। ठीक है, तो development क्या हो सकता है कि development का मतलब होता है विकास। और विकास किस चीज़ का, अब बच्चे के अंदर विकास देखो किस किस चीज़ का हो सकता है। बच्चे के अंदर जो विकास रहेगा वो उसका Learning का, कि वो क्या क्या सीख रहा है। बच्चे की जो थिंकिंग प्रोसेस है कि वो किस तरह से सोच रहा है, या उसका जो सोचने का जो लेवल है वो किस तरह से इम्प्रूव हुआ है या किस तरह से उसमें इंक्रीमेंट हुआ है। ठीक है, तो इसके साथ साथ हम लोग ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर जो इमोशंस हैं, बच्चे के जो इमोशंस हैं, क्या उनमें भी development हुआ है, या बच्चे की जो सोसाइटी है क्या उसमें भी कोई development हुआ है या नहीं हुआ है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को पढ़ना है। अब ये जितने भी development होंगे तो डेफिनेशन में हम फर्स्ट पॉइंट क्या लिखेंगे कि डेफिनेशन में अकॉर्डिंग हम ये लिखते हैं कि जितने भी development होंगे, ठीक है, वो क्या होंगे, एक सिस्टमेटिक वे में होंगे। तो हमने लिखा कि ये क्या है, ये एक सिस्टमेटिक वे में होंगे। ठीक है, अब सिस्टमेटिक वे में होने के साथ साथ ये क्या है, ये एज रिलेटेड है। एज रिलेटेड का मतलब क्या है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे ही बच्चे का क्या होगा, विकास होगा। ठीक, अब ऐसा नहीं है कि बच्चे की उम्र बढ़ती जाए और इन चीज़ों में development ना हो, लेकिन कुछ बच्चों में देखा भी गया है कि ये development की जो स्पीड है बच्चों में क्या है, बहुत स्लो है, और कुछ बच्चों में ये development हो भी नहीं रहे हैं। तो उनके क्या रीजंस है और क्या रीजंस नहीं है, तो उनको हमें क्या करना है, ज़्यादा डीप में तो पढ़ना नहीं है। तो हम क्या करेंगे कि सिर्फ और सिर्फ हम उन्हीं टॉपिक्स को यहाँ पर कवर करेंगे जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक, अब ये क्या है कि पहली चीज़ तो ये क्या है, सिस्टमेटिक वे में होगी। अब हम लोगों को पता नहीं पड़ रहा है, कि ये एक सिस्टम में हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे हम पढ़ेंगे तो हमको पता पड़ता जाएगा। कोई भी चीज़ जो है, कोई भी जो चेंज बच्चे के अंदर आ रहा है वो रैंडम नहीं है, ठीक है। रैंडम का मतलब क्या हो गया कि कोई भी चेंज बच्चे के अंदर अचानक नहीं आया है। अचानक नहीं आया तो इसका मतलब वो कैसे आया, वो एक सिस्टमेटिक वे में आया। अब जैसे जैसे बच्चे की एज बढ़ेगी वैसे वैसे बच्चे का जो development का प्रोसेस है वो भी क्या होता जाएगा हम लोगों के पास, उसका इम्प्रूव होता जाएगा और उसका development का प्रोसेस है वो भी क्या है, इंक्रीज होता जाएगा और वो बढ़ता हुआ चलेगा, ठीक। इसके अलावा अब जो ये development का प्रोसेस है ये दो तरह से है। Development क्या है, एक तो है हम हम लोगों के पास quantitative and second one is qualitative, ठीक। तो ये डेफिनेशन के ही सब टॉप टॉपिक चल रहे हैं हमारे कि डेफिनेशन को अगर हम इंक्लूड करेंगे तो डेफिनेशन को हम इंक्लूड इस तरह से कर सकते हैं कि बच्चे के अंदर जो भी सिस्टमेटिक वे में चेंजेस हुए हैं, ठीक है, किसके रिलेटेड, एज से रिलेटेड, ठीक है, एज के रिगार्ड में हम लेके चल रहे हैं। जैसे जैसे बच्चे की एज बढ़ती जा रही है तो बच्चे में क्या है, कुछ चेंजेस आते जा रहे हैं, ठीक है। जैसे जब बच्चा पैदा हुआ तो उसने, हमने देखा कि बच्चे का बिहेवियर कुछ और था, बच्चे में बॉडी में मूवमेंट कम हो रही थी, बच्चे के जो हाथ पैर हैं उनकी जो ग्रोथ है उसका लेवल क्या है, कम है। लेकिन जैसे जैसे बच्चे की एज बढ़ती गई तो ग्रोथ क्या है बच्चे की बढ़ती चली गई, ठीक है। अब वो सीखना चाह रहा है, पहले वो हाथ को मूव करता था लेकिन इस लेवल पे आने के बाद उसने क्या किया, अपनी फिंगर्स को भी चलाना शुरू कर दिया है। तो ये सब क्या है, एक सिस्टमेटिक वे में होंगे। अब इसके साथ साथ जो development है वो हमारा दो तरीके का और है, जैसे क्या है कि इसको हम क्वालिटेटिव और, और क्वांटिटेटिव में इसको हम क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। अब क्वांटिटेटिव में अगर हम लोग ध्यान से देखें तो क्वांटिटेटिव जो वर्ड है इसमें हमको एक वर्ड क्वांटिटी समझ में आता है। अब क्वांटिटी का मतलब होता है मात्रा। तो हम ये देखेंगे कि बच्चे का जो development है, ठीक है, ऐसा development जिसको हम लोग मेज़र कर पाएँ। मेज़र किस किस चीज़ को कर सकते हैं? मेज़र हम लोग कर सकते हैं बच्चे की हाइट को, मेज़र कर सकते हैं हम बच्चे के वेट को, ठीक है। तो जो जहाँ पर की मात्रा आ जाए, मात्रा मतलब अमाउंट, ठीक, वहाँ हम उसको बोलेंगे कि ये कौन सा टाइप का development हो गया है, यहाँ पे क्वांटिटेटिव है। अब ये जो हाइट है, हाइट हम बोलेंगे कि हाँ भाई हाइट कितनी है, फाइव फुट है, वेट कितना है, जैसे फिफ्टीन के जी है या पचास किलो है या पंद्रह किलो है या सौ किलो है, तो ये क्या है, यहाँ पे हम इनको मेज़र कर सकते हैं, ठीक। अब ये तो इसको हमने क्या बोला है, इसको यहाँ पे हमने टर्म दी है ग्रोथ, कि बच्चे की ग्रोथ कैसी है, ठीक, बच्चे की हाइट बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही है, बच्चे का वेट बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है, तो ये ग्रोथ में इंक्लूड होती हैं ये सारी चीज़ें, ठीक है। वेयर एज जो क्वालिटेटिव है, क्वालिटेटिव का मतलब हो गया क्वालिटी से रिलेटेड, ठीक है। अब क्वालिटी से रिलेटेड क्या है कि जब बच्चे ने जन्म लिया, ठीक, तो बर्थ के टाइम पे क्या हुआ है, बर्थ के टाइम के बाद से हम लोगों ने चेक किया कि दो तीन महीने तक हम लोगों ने चेक किया कि जो बच्चे की जो मूवमेंट है, ठीक है, किसी भी तरह से हम उसकी मूवमेंट को देख रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या करा, जैसे हमने उसका हैंड का मूवमेंट चेक किया, ठीक है, तो हमने देखा कि अभी इसका हैंड का मूवमेंट कुछ और है, लेकिन आफ्टर फाइव मंथ्स हम लोगों ने देखा कि जो बच्चे का हैंड का मूवमेंट है वो क्या है, अब ज़्यादा हो रहा है। इसका मतलब अब जो मूवमेंट है किसका, हाथ का, उसकी जो क्वालिटी है वो क्या होती जा रही है, वो अब इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है। लेकिन कितनी हो रही है ये नहीं बता पाएँगे, हम बता पा रहे हैं कि उसकी क्वालिटी इंप्रूव हो रही है, ठीक है। लेकिन जहाँ पर वर्ड आ गया कि कितनी, यानी कि अमाउंट से रिलेटेड, तो वो सब किस में जाएगा, वो जाएगा हमारा क्वांटिटेटिव में। तो डेफिनेशन को हम इस तरह से डिफाइन ही कर सकते हैं कि एक सिस्टमेटिक वे में बच्चे के अंदर Learning से रिलेटेड, थिंकिंग से रिलेटेड, इमोशन से रिलेटेड, उसकी जो सोसाइटी है, ठीक, उसका जो पीयर ग्रुप्स है, या जितने भी development हम लोग सोच सकते हैं उनके में जो भी सिस्टमेटिक चेंजेस हो रहे हैं जैसे जैसे बच्चे की एज बढ़ती जा रही है, तो उसी को हम क्या बोल रहे हैं, उसको हम बोल रहे हैं development. अब development क्या हो सकता है तुम्हारा, क्वांटिटेटिव भी हो सकता है और क्या हो सकता है, क्वालिटेटिव भी हो सकता है। तो इसमें इस वर्ड के बारे में तो हम लोगों को इतना ही देखना है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन इसके डीप में हम आगे जाके भी अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक। तो हाइट भी हो गया हम लोगों के पास। अब जैसे क्या होता है कि हम लोगों के पास ना जैसे ये ग्रोथ है, ठीक। अब ग्रोथ और development दोनों में ना क्या रिलेशन है कि जो development रहेगा हम लोगों का, अब देखो ध्यान से देखना कि development क्या क्या चीज़ इंक्लूड कर रहा है, मेजर कि जो सीखना है, सीखने को इंक्लूड कर रहा है। तो दो ही चीज़ों को लेके चलते हैं, एक ये क्या कर रहा है, थिंकिंग प्रोसेस को, ठीक। जबकि जो ग्रोथ है, ग्रोथ क्या कर रहा है, ग्रोथ हमारा सिर्फ उन्हीं चीज़ों को मेजर कर रहा है, जैसे हाइट, हमने एक एग्जाम्पल लिया हाइट, ठीक। अब जो ग्रोथ रहेगी, ग्रोथ, अभी देखो यहाँ पे सिर्फ हम किसकी बात कर रहे हैं, हम लोग सिर्फ ग्रोथ की ही बात कर रहे हैं, और ग्रोथ में किसको लेके चल रहे हैं, हाइट को लेके चल रहे हैं, ठीक। तो जो Learning है, जो सीखना है, जो सोचना है, ये तो हमारा क्या है, ये लाइफ लॉन्ग चलता है, यानी कि पूरे जीवन भर ये काम चलेगा। लेकिन जो हाइट है, हाइट को क्या हो जाना है, एक टाइम के बाद स्टॉप हो जाना है। आगे बात समझ में? तो ये तो हमारा लाइफ लॉन्ग चलेगा और इसको एक टाइम के बाद स्टॉप हो जाना है। तो हम ये कह रहे हैं, अब देखो development में हमने क्या बोला, development में बोला बच्चे का Learning, बच्चे की थिंकिंग, बच्चे की इमोशन, बच्चे की सोसाइटी, बच्चे की ग्रोथ भी development का ही पार्ट है। तो यहाँ पे हम ग्रोथ को भी इंक्लूड कर रहे हैं। तो बच्चे की जो ग्रोथ है वो भी क्या है, development का ही पार्ट है। तो हम लोग अगर इसका वेन डायग्राम बना रहे हैं तो वेन डायग्राम में देखो ये तो हो गया development के लिए, तो development के अंदर ही इंक्लूड होता है हमारा क्या, ग्रोथ। तो development का तो वो बहुत ही वाइड स्कोप है, जबकि ग्रोथ का क्या है, एक लिमिटेड स्कोप है। तो ये हमारा डेफिनेशन वाला पार्ट हो गया। नेक्स्ट आता है हमारे पास कि जो भी बच्चे के अंदर development हुई है, ठीक है, अब बच्चे के अंदर development हो रही है, अब बच्चे के अंदर जो ये development हुई है <clears throat> ये कौन-कौन से एरियाज में हुई है, यानी कौन-कौन से क्षेत्रों में ये development हो रही है, ठीक है। अब क्षेत्रों में ऐसा नहीं है कि हाँ भाई किसी शहर में होगी development जाके, क्षेत्र का मतलब हो गया कि उसके बॉडी से रिलेटेड हम बात कर रहे हैं पूरे। तो देखो सबसे पहली चीज़ जो development हम ले, लोग जो देखेंगे वो बच्चे के अंदर देखेंगे कि Physical development कैसी हुई है, ठीक है, Physical development। अब जो Physical development है ये हमारी रिलेटेड होगी बॉडी की ग्रोथ से, ठीक है। अब बॉडी की देखो मैंने वर्ड क्या बोला कि बॉडी की ग्रोथ। अभी बेसिकली जो Physical development है वो डायरेक्टली तुम्हारा रिलेट कर रहा है सिर्फ बॉडी से। अब बॉडी में देखो क्या देखेंगे, बॉडी में हम लोग देख रहे हैं कि उसकी जो ग्रोथ है, ग्रोथ मतलब उसकी हाइट बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही है, उसका वेट बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। तो बेसिकली हम किसको चेक करके चलते हैं, पहले हम हाइट को ही लेके चल रहे हैं, ठीक। तो हम लोगों ने देखा कि हाँ भाई इसकी ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही, तो ये तो हो गया हमारा क्या, Physical development, that is directly related to the body, body से ही वो रिलेट करता है। दूसरा development हम लोगों ने देखा वो है हम लोगों के पास क्या, Cognitive development। अब जो Cognitive development रहेगा ये हम लोगों का जो रिलेट करता है ये बच्चे के ब्रेन से रिलेट करता है कि उसके माइंड का कितना development हुआ है, उसका ब्रेन का कितना development हुआ है। अब इसमें क्या होता है कि जैसे जैसे बच्चा छोटा है, तो जब छोटा है तो बच्चे की जो थिंकिंग प्रोसेस है, ठीक है, जो सोचने की जो क्षमता है, ठीक है, बच्चा सोचता बहुत है यहाँ पे भी, ठीक है, उसकी Imagination जो पावर है। अब देखो यहाँ पे ध्यान रखना है, एक तो बच्चे की हम थिंकिंग प्रोसेस से बात कर रहे हैं और दूसरा क्या कर रहे हैं, बच्चे के Imagination पावर से, ठीक। बच्चे का जो थिंकिंग प्रोसेस है और बच्चे का जो Imagination है, ठीक। अब हम यहाँ पे देखो बात किस तरह से कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पर जो बच्चा जो कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, उनको तो देख लेगा, ठीक है, उनको देख के समझ भी जाएगा थोड़ा बहुत, लेकिन अगर हम बच्चे को जैसे सपोज करो थ्री डी शेप के बारे में बताएँ तो बच्चे को एक लेवल के बाद ही वो बच्चा क्या कर सकता है, अपनी Imagination पावर की हेल्प से थ्री डी ऑब्जेक्ट को वो इमेजिन कर सकता है, ठीक है। अब ये Imagination करने की जो टेंडेंसी है, जो बच्चे के पास पावर है, ये कब आएगी, जैसे जैसे बच्चे की क्या है एज बढ़ेगी। जैसे आप लोग हो तो आपकी क्या है एक लेवल पे हम लोग पहुँच चुके हैं, अगर हम यहाँ पे थ्री डी एक ऑब्जेक्ट को इमेजिन करना चाहें तो हम इजीली इमेजिन कर सकते हैं, लेकिन जो प्राइमरी के बच्चे हैं वो क्या है इसको इमेजिन नहीं कर सकते।
दूसरा कि जिस तरीके से हम लोग सोचते हैं उस तरीके से एक छोटा बच्चा नहीं सोच सकता। वो भी क्या करेगा, जैसे जैसे उसकी एज इंक्रीज करेगी, बढ़ेगी, वैसे वैसे उसका जो थिंकिंग प्रोसेस है वो भी क्या करेगा, वो भी चेंज होगा। ठीक, तो ये आ गया हमारा क्या, Cognitive development पे। अब Cognitive development के बाद जो तीसरा development है that is socio emotional development. ठीक, अब जो Socio Emotional development है ये दो वर्ड से मिलके बना है, first is social and second is emotional. ठीक, अब जो सोशल है, सोशल का मतलब हो गया सोसाइटी। ठीक, अब सोसाइटी में क्या है, सोसाइटी में बच्चे क्या बनाता है, अपने फ्रेंड्स बनाता है। अब जब वो फ्रेंड्स बनाता है तो फ्रेंड्स के साथ उसके जो इमोशंस हैं वो क्या हो जाते हैं, वो अटैच्ड हो जाते हैं। ठीक है, अब जब इस एक टाइम पीरियड ऐसा आता है कि जब बच्चे को सही और गलत में, सही और गलत की कोई भी पहचान नहीं होती, उसको बस यही लगता है कि मेरे दोस्त ने जो बोल दिया वो सही है। तो ये तीन क्षेत्र होते हैं, पहला है physical, second is cognitive and third is socio emotional. ठीक है, तो बच्चे को सही और गलत की भी जानकारी नहीं रहती है। अब ये जो Domains हैं, ये जो तीन क्षेत्र हैं, ये तीन क्षेत्र बहुत वाइड है। ठीक है, बहुत बड़े हैं, अलग-अलग जो रिसर्चर्स रहे हैं, जो बहुत बड़े-बड़े मनोवैज्ञानिक रहे हैं, उन्होंने अपनी अपनी अलग-अलग थ्योरीज दी हैं, तो उनके बारे में भी हमें डीप में पढ़ना है। लेकिन हम क्या करेंगे, शुरुआत एक-एक टॉपिक को ही लेके करेंगे। तो इस वीडियो में सिर्फ हम बात किसकी करेंगे, हम बात करेंगे पहले Physical Growth, जो Physical हमारा development है, जो कि बच्चे की बॉडी से रिलेटेड है। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे दो चीज़ें लिखी हुई हैं, ग्रोथ लिखा हुआ और एक क्या लिखा हुआ है, Decay. ठीक है, अब देखो ये ग्रोथ और जो Decay है ये क्या है, किस तरह, क्यों ये वर्ड लिखे हुए हैं, अभी हम लोगों ने इतना पढ़ा। अब क्या होता है कि बेसिकली हो क्या रहा है कि ये जो तीनों डोमेन है, डोमेन कौन-कौन से, एक तो हो गया हम लोगों के पास Physical domain, ठीक, दूसरा डोमेन हो गया हम लोगों के पास क्या, Cognitive domain, और जो तीसरा डोमेन है that is socio emotional जो डोमेन है। ये तीनों जो डोमेन है, लोगों को ये लगता है कि जो सिर्फ Physical domain है ये पहले काम करता है, ठीक, लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं है। ये तीनों के तीनों डोमेन क्या करते हैं, ये एक साथ काम करते हैं, ठीक है, वर्किंग टुगेदर। अब लाइफ लॉन्ग काम करेंगे, ये भी ध्यान रखना। अब देखो मैं वर्ड क्या बोल रहा हूँ, लाइफ लॉन्ग काम करेंगे, पूरी जिंदगी भर। अब लेकिन अभी पीछे तो मैंने ये बताया है कि ये जो Physical है, Physical के अंदर जो ग्रोथ है ये एक टाइम के बाद रुक जानी है, तो ये लाइफ लॉन्ग कैसे काम करेगा। अब देखो हाइट ही तो रुकी है, ग्रोथ ही तो रुकी है, लेकिन हम लोगों को ये पता है कि जब इंसान छोटा होता है तो छोटे से क्या है कि छोटे के बाद उसकी जैसे जैसे एज बढ़ेगी तो उसकी हाइट बढ़ेगी। अब जैसे जैसे हाइट बढ़ेगी तो वो क्या करता है, इसकी जो स्किन है, अगर हम लोग ध्यान से देखें तो इसकी स्किन क्या अब टाइट हो रही है, इसकी मसल्स ग्रो कर गई हैं, इसकी मसल्स बहुत स्ट्रांग हो गई हैं। लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती है तो वैसे वैसे क्या होगा कि इसकी जो हाइट है, हाइट भी हमारी क्या होती जा रही है, रिड्यूस होती जा रही है, ठीक है। इसकी बॉडी क्या है, श्रिंक होती जा रही है, सिकुड़ती जा रही है, ठीक। और एक टाइम पीरियड के बाद ये क्या हो जाएगा, डाई, यानी कि मर जाएगा। तो ये यहाँ तक, इस वाले सेक्शन तक, जहाँ तक इसने बिल्कुल अपना ये यंग एज में था, तो यहाँ तक तो बॉडी की हो रही है ग्रोथ। लेकिन एक टाइम पीरियड के बाद जब इसको बुढ़ापा आ गया तो यहाँ तक इसका जो सेल्स हैं, जो कोशिकाएँ हैं, जो इसकी मसल्स हैं, उनका क्या हो गया, Decay होना शुरू हो गया है, ठीक। तो जो Physical development है वो भी हमारा क्या कर रहा है, Physical development भी हमारा लाइफ लॉन्ग काम कर रहा है। लेकिन जो ग्रोथ है, ग्रोथ लाइफ लॉन्ग काम नहीं करेगी। हाइट एक एज के बाद क्या हो जाएगी, वो रुक जानी है, ठीक है। तो ये हो गए वर्किंग टुगेदर। अब अगर इन तीनों में से कोई से डोमेन, कोई सा भी डोमेन अगर अच्छे से काम नहीं करेगा, सपोज करो इसी डोमेन ने अच्छे से काम नहीं करा, तो इन दोनों पे भी क्या पड़ेगा, डाइवर्स इफेक्ट पड़ता है, बहुत बुरा प्रभाव इन पे भी पड़ेगा। अगर Cognitive domain ने अच्छे से काम नहीं किया तो बाकी के दोनों पे प्रभाव पड़ता है। अगर Socio इमोशनल ने कोई भी डोमेन ने काम नहीं किया तो बाकी दोनों पे क्या करेगा, ये डाइवर्स इफेक्ट डालेगा ही डालेगा, ठीक। तो ये Domains हो गए। नेक्स्ट आता है हमारे पास Causes, कि अब जितना भी ये जो development हो रहा है, ये development होने के कारण क्या है, ठीक है। तो Causes हैं। तो पहला जो कारण है वो है हमारा Maturation. अब Maturation जो हमें मिलेगी वो कहाँ से मिलेगी, Heredity. अब Heredity क्या है, Heredity हो गई जो हमारे पास जेनेटिक मटेरियल्स हैं, ठीक है, जेनेटिक मटेरियल्स। अब देखो जैसे कि Causes हम किसके पढ़ रहे हैं, Causes हम पढ़ रहे हैं development के, ये ध्यान रखना, Causes हम किसके पढ़ रहे हैं, development. अब development में भी देखो तीन तरह के डोमेन है, उन डोमेन को देखना है। तो पहला जो डोमेन है that is physical domain, second is cognitive and third is socio emotional domain. ये तीन डोमेन है हम लोगों के पास। अब इन तीनों डोमेन में अब देखो जो जेनेटिक मटेरियल्स हैं, यानी कि जो जीन्स रहेंगे हमारे पास, ठीक है। तो Heredity, Heredity का मतलब हो गया कि जो हमको हमारे पूर्वजों से या हमारे माता पिताओं से जो भी गुण मिल के आएँगे। अब गुण कैसा कि Heredity के अंदर जो जीन्स है, ये जीन्स ही हमारे डिसाइड करेंगे कि जो बच्चा है, बच्चे की हाइट कैसी होगी, ठीक है, बच्चे का जो कलर है, कलर कैसा होगा, बच्चे का जो हेयर है, हेयर कैसे रहेंगे, बच्चे का जो कॉम्प्लेक्शन है वो कैसा रहेगा, हेयर के कलर कैसे रहेंगे, आई का कलर कैसा रहेगा, ठीक है, उसका बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा रहेगा। तो ये सब हमें कहाँ से मिल रहे हैं, हमें अपने माता पिता से, हमें अपने पूर्वजों से मिल रहे हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, ये हमारे Physical development को डिसाइड कर रही हैं। तो पहली चीज़ तो ये हो गई।
कि जी हमारी क्या कर रहे हैं, Physical development को डिसाइड कर रही है, ठीक है। हमारा ब्रेन कितना शार्प रहेगा वो भी डिसाइड कौन करता है, वो भी डिसाइड एक फैक्टर उसका Heredity का भी है। तो ये देखो Cognitive का भी रहेगा, ठीक। साथ के साथ कि हम हमारे इमोशंस भी कैसे हैं, ये भी कहीं किसी ना कहीं ना कहीं किसी हद तक ये भी हमारे जीन्स पे ही डिपेंड करता है, ठीक है। अब देखो सेकंड जो पॉइंट रहेगा, सेकंड है Learning. Learning का मतलब है कि हम अपने Environment से क्या सीख रहे हैं, उस सीखने से भी हमारा क्या होता है, development होता है। कैसे? अब देखो, अब development किसका होगा कि हमें अगर हम कुछ लोग कुछ सीखेंगे नहीं, जब हम कुछ सीखेंगे नहीं तो हमारा ब्रेन क्या है, ब्रेन काम ही नहीं करेगा अच्छे से। जब काम नहीं करेगा तो वो कुछ सीखेगा नहीं, जब सीखेगा नहीं तो उसका क्या है, ब्रेन का development होगा ही नहीं। तो ब्रेन के development करने के लिए भी हमें क्या करना है कि हमें Environment से भी बहुत कुछ सीखना है, ठीक है। अब ब्रेन क्या है कि ब्रेन बॉडी का, पूरे ह्यूमन बॉडी का मेन पार्ट है और इसी को हमें क्या करना है, सबसे ज़्यादा हमें इसी को ही ट्रेन करना है, ठीक। अब ब्रेन से ही क्या होता है, ब्रेन से ही हम इन सबको कोऑर्डिनेट करते हैं। जैसे ये हमारा इमोशंस हो गया, Physical development, ठीक, इनको हम क्या करते हैं, ब्रेन की हेल्प से ही हम इनको कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। तो ये Causes हैं। Causes है, पहली चीज़ Maturation, दूसरी हमारे पास क्या है, Learning है, ठीक। फिर आती है हमारे पास क्या, Motor skills. अब Motor skills क्या है कि Motor skills का मतलब हो गया कि जो फिजिकली जो हमारी ग्रोथ है, ठीक। अब उसमें जो मसल्स हैं उनके जो ग्रोथ की हम बात कर रहे हैं। अब हमारे पास क्या है, दो तरह की मसल्स हैं, एक तो फाइन है और एक हमारे पास क्या है, ग्रॉस। अब देखो जो फाइन वाली होती है वो तो क्या है, स्मॉल मसल्स है, और जो ग्रॉस है वो क्या है हमारे पास लार्ज मसल्स हैं, ठीक है। तो Motor skills की हम बात कर रहे हैं, यानी कि हम किस तरह से अपने मसल्स को यूटिलाइज करेंगे। तो अगर मैं फाइन की बात करूं तो फाइन का मतलब है कि जहां हमें बहुत ही प्रिसाइज काम करना है, ठीक है, एक तो प्रिसाइज वे में काम करना है विद लेस एफर्ट, ज़्यादा हमको उसमें क्या है एफर्ट नहीं लगाना है। जैसे अगर हम इस पिक्चर को देखें तो इसने क्या किया है कि यहाँ पे एक शुगर का क्रिस्टल लिया है, बड़ा सा है, ठीक है, या ये बोल सकते हैं कि सॉल्ट का क्रिस्टल है, नमक का एक बड़ा सा हुआ है, साबुत नमक जो आता है। तो उसको उठाने के लिए इसे पूरी ताकत नहीं लगानी, इसने सिंपल से क्या करा है, अपनी फिंगर की हेल्प से ही इसको उठा लिया है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर मैं तुम लोगों को ये कहूँ कि ये टेन के जी का वेट है, इस टेन के जी वेट को उठा के दिखाना, तो ये क्या है, ये एक इम्पॉसिबल कंडीशन है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें, हमें ज़्यादा से ज़्यादा मसल्स का यूज़ करना है, यानी कि इस केस में हम क्या यूज़ करेंगे, हम लोग लार्ज मसल्स का यूज़ करते हैं, ठीक। तो जहाँ हमें क्या करना है, एक डिफ़िकल्ट टास्क करना है और हमें वहाँ पे क्या करना है, मोर एफर्ट का यूज़ करना है, तो वहाँ पे हम किसका यूज़ करते हैं, लार्ज मसल्स का, ठीक है। जहाँ हमें थोड़ा हल्का काम करना है वहाँ पे हम किसका यूज़ करते हैं, फाइन मसल्स का। अब जैसे क्या हो कि ये फ्लोर है, ठीक है, फर्श है, इस फर्श पे क्या हो कुछ मोती के दाने ऐसे गिर जाएँ। तब उसके लिए ये थोड़ी है कि हम भाई पूरा का पूरा हाथ ही यूज़ करेंगे, हमें क्या करना है, अपने फिंगर्स का यूज़ करना है, ठीक है। हम फिंगर से क्या करेंगे, एक एक पिक कर लेंगे और इन्हें कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। लेकिन अगर इसी फर्श पर, इसी फ्लोर पे क्या है, बहुत बड़ा पत्थर रख दिया जाए और मैं तुमसे कहूँ इसे उठाओ with the help of your finger, अपनी उंगली से उठाओ, तो उंगली से तो नहीं उठा पाएंगे। तो उसमें क्या करना है, तुम्हें पूरी मसल्स के ग्रुप का यूज़ करना है, ठीक है, तब हम इसको क्या कर पाएंगे, पिक कर पाएंगे, ठीक है। अब अगर ये क्वेश्चन तुम्हारा एग्जाम में आ जाए कि कौन सा तुम्हारा फाइन है, कौन से तुम्हारी क्या है, ग्रॉस मसल्स हैं, तो उसमें सपोज करो तुम्हें चार दे दिए हैं, ए बी सी डी, तो तुम लोग फिर उसमें क्या करना, अपना दिमाग कैसे यूज़ करेंगे कि ये देखना कि किस काम को करने में, किस काम को करने में हमें ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ रहा है, ठीक है, या जिसकी हेल्प से हमें ज़्यादा एफर्ट लग, लगा सकते हैं, ठीक है, तो वो किसका पार्ट होगा, ग्रोस का होगा, और जिसमें हमें कम एफर्ट लगाना पड़ेगा वो किसका पार्ट रहेगा, वो रहेगा हमारा फाइन मसल्स का पार्ट। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास कि Principles of Physical Growth. अब जो प्रिंसिपल ऑफ Physical Growth है ये हमारे पास क्या तीन तरीके से है। फर्स्ट is Cephalocaudal, दूसरा है हमारे पास Proximodistal और तीसरा है Gross to fine. अब देखो सिफेलो जो कॉइडल है ये हमारा दो तरीके से बना हुआ है, एक सिफेलो और एक क्या कॉइडल। सिफेलो मतलब जो सिर ऊपर वाला सेक्शन, कॉइडल मतलब जो नीचे वाला सेक्शन है, ठीक है। सेम वे में यहाँ पे क्या है प्रॉक्सिमो, ठीक है, और यहाँ पे क्या है डिस्टल। प्रॉक्सिमो मतलब जो सेंटर के पास है और डिस्टल मतलब जो सेंटर से क्या है दूर की तरफ है। ग्रॉस फाइन, ग्रॉस मतलब ग्रुप, ग्रुप से मतलब अकेले की तरफ चलना। अब देखो कैसे कैसे जो Cephalocaudal है, अगर हम यहाँ पे इस पिक्चर को देखें तो Cephalocaudal में क्या होता है कि जब बच्चा पैदा होता है, तो उस टाइम की बात कर रहे हैं, जब बच्चा पैदा होता है तो ये जो हेड वाला सेक्शन है, ठीक है, और यहाँ से लेके ये जो रेशियो है, ठीक, इस रेशियो, ये हेड हो गया और ये तुम्हारा क्या है, ये रिमेनिंग पोर्शन हो गया। तो इस रिमेनिंग पोर्शन के कंपैरिजन में जो हेड है, अकेला जो हेड है, वो क्या कर रहा है, ज़्यादा एरिया को कवर करता है, ज़्यादा पोर्शन को। लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है तो वैसे वैसे क्या होता है कि हेड की जो ग्रोथ है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, लेकिन जो नीचे की ग्रोथ है वो क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। तो Cephalocaudal में क्या होता है कि जो भी बच्चा है, बच्चे की ग्रोथ कहाँ से चलती है, वो सर से नीचे की तरफ चलती है, ग्रोथ इस तरफ। तो ये हमारा कौन सा, ये होता है Cephalocaudal, जहाँ पे कि पहले ग्रो क्या करेगा, हेड ग्रो करता है, हेड के बाद फिर नीचे के, नीचे के सेक्शंस ग्रो करेंगे, ठीक। सबसे पहले कौन ग्रो करेगा, हेड ग्रो करेगा, हेड के बाद क्या है, ये नीचे वाले सेक्शंस हमारे ये सारे के सारे ग्रो करने स्टार्ट करेंगे। इस तरह से ये चलता है Cephalocaudal, ठीक है। तो लोअर बॉडी क्या करेगी, बाद में ग्रो करेगी, पहले अपर बॉडी हमारी ग्रो कर जाएगी, ठीक। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट होता है हमारे पास Proximodistal. Proximodistal का मतलब क्या है कि पहले ये जो सेंटर लाइन है, ये हमने बॉडी की सेंटर लाइन ले ली। तो पहले जो सेंटर के आसपास जितने भी ऑर्गन्स रहेंगे पहले वो ग्रो करेंगे, फिर सेंटर से जितने भी दूर दूर ऑर्गन्स हैं वो बाद में ग्रो करेंगे, ठीक है, या जो भी मसल्स हैं वो बाद में ग्रो करती हैं, ठीक। तो ये हो गया हमारे पास क्या Proximodistal. फिर आते हैं Gross to fine. अब Gross to fine को समझते हैं। Gross to fine में क्या है कि जब बच्चा पैदा हुआ, ठीक है, अगर तुम लोगों ने देखा हो तो जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चा जब पैदा हुआ तो क्या करता है कि बच्चा पहले अपने हाथ को चलाता है, ठीक है, हम सिर्फ हैंड की बात कर रहे हैं। तो बच्चा क्या कर रहा है, पहले अपने हाथ को चलाएगा पूरे को, ठीक। जैसे जैसे इसकी एज बढ़ती है तो एज बढ़ने के बाद ये क्या करेगा, जब ये बच्चा सात आठ महीने का हो जाता है तब ये अपनी फिंगर्स का मूवमेंट करता है अच्छे से, ठीक है, इनको चलाना शुरू करता है। ऐसा नहीं कि होते ही शुरू कर देगा, पहले वो क्या करता है कि पहले वो अपने हाथ को चलाएगा। उससे भी पहले देखो, उससे भी पहले क्या करता है, बच्चा करवट लेता है पूरी तरह से, हाथ की हेल्प से नहीं लेता, बच्चा पहले पूरा घूम जाएगा, टर्न मार देगा, ठीक, फिर धीरे धीरे वो हाथ की हेल्प से लेना शुरू करेगा, ठीक है, हाथ के बल लेट जाएगा, फिर धीरे धीरे क्या करेगा, अपनी फिंगर्स को चलाना शुरू करता है। तो बच्चा क्या कर रहा है कि पहले अपने हाथ को चला रहा है, ठीक है, यानी कि ग्रॉस मसल्स को पहले वो एक्टिवेट करता है, उसके बाद वो क्या कर रहा है, फिर वो अपनी फाइन मसल्स को एक्टिवेट कर रहा है अच्छे से। तो अब देखो, जैसे ये दो ये वाली पिक्चर को पकड़ते हैं, इस वाली पिक्चर में देखें तो बच्चे का ये हैंड जो है, इतना जो सेक्शन है, ये क्या है, ये ज़्यादा डेवलप हो चुका है, ठीक है, ये अच्छे से इसको मूव कर देता है, तो ये इसकी क्या है, ग्रॉस मसल्स हैं। लेकिन अगर हम बच्चे की ये देखें फिंगर्स, तो जो फिंगर्स हैं, अब बच्चा हो गया दो साल का, ढाई साल का, लेकिन अपनी फिंगर्स पे उसका कंट्रोल नहीं है। कंट्रोल कैसे कि बच्चे को हमें लिखना सिखाना है, तो बच्चे को अगर हमें लिखना सिखाना है तो बच्चे को हमें क्या करना है कि उसकी जो ये फाइन जो मसल्स हैं, ठीक है, इनको हमें क्या करना है, फाइन मसल्स को हमें इम्प्रूव करना है, इनकी स्किल्स को। अब कैसे करते हैं इसकी इम्प्रूव स्किल्स को, तो हमें क्या करना है, हमारे घर में जो बच्चे हैं तो बच्चों को दे दिए जाने चाहिए पेंसिल, कलर, क्रेयॉन्स, ठीक है, वैक्स क्रेयॉन्स उन्हें दे दो कि जाओ तुम्हें जो करना है कर लो, दीवारों को रंगना है रंगो, कुछ भी करो इनके साथ। तो बच्चा जब भी हरकतें करता है, दीवारों को रंगना शुरू करता है, तो वो अपनी क्या करता है, फाइन जो मसल्स रहती हैं उनकी स्किल्स को क्या करता है, वो इम्प्रूव करता है। देखो जैसे ये बच्चा यहाँ दीवारों पे ये क्या कर रहा है, ये ये ऐसे ऐसे कुछ भी बना रहा है, ये क्या कर रहा है, अपनी मसल्स को इम्प्रूव कर रहा है। सेम वे में यहाँ पे बच्चा क्या करेगा, ये बच्चा क्या करता है, जैसे पेरेंट्स हैं ज़्यादातर, तो पेरेंट्स हैं तो पेरेंट्स कुछ पढ़ रहे होंगे, बच्चा आएगा उनके पास, पेन ले लेगा, पेन लेके क्या करेगा, उसका भी लिखने का मन करेगा, लेकिन उसे आता नहीं है, पर वो कोशिश कर रहा है। तो वहाँ पे हमें क्या करना है कि बच्चे को हमें डीमोटिवेट नहीं कर रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करानी है, हमें बच्चे को प्रैक्टिस करानी है, ठीक है, ताकि वो सीख सके, उसकी फाइन मसल्स क्या हो सके, इम्प्रूव। अब ये जो काम इन दोनों पिक्चर में हो रहा है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या, Scribbling, ठीक है। अब प्ले स्कूल्स में करते क्या हैं, प्ले स्कूल्स में यही तो करते हैं टीचर्स कि वहाँ पे बच्चे की जो फाइन मसल्स होती हैं उनको क्या किया जाता है, इम्प्रूव किया जाता है, ठीक, तो अब जब हम इसके नोट्स बनाएंगे तो देखो नोट्स में तुम लोगों को क्या लिखना है। तुम लोगों को कहानी सारी याद है, ये कहानी याद होनी चाहिए, अपनी लैंग्वेज में कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक, तो पहले हम जो शुरुआत करेंगे वो शुरुआत करेंगे यहाँ से कि डेफिनेशन लिखेंगे। डेफिनेशन के बाद एक सिस्टमेटिक वे में होती है। अच्छा, जैसे जैसे एज बढ़ेगी वैसे वैसे development भी बढ़ेगा। अब development कैसा है, क्वालिटेटिव है, उसके साथ साथ क्या है, क्वांटिटेटिव है। क्वालिटेटिव है तो इसका मतलब वो क्वांटिटी और मात्रा से रिलेटेड है, जिसको हम चीज़ें क्या कर सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं। क्वालिटेटिव, अच्छा तो ये क्वालिटी से रिलेटेड है, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि जो बच्चे की जो इम्प्रूवमेंट है उसमें कितना हुआ है या कितनी वो नहीं हुई है, यहाँ हम मेज़र नहीं कर सकते। ठीक, इसके साथ साथ फिर हम लिखेंगे कौन कौन से Domains में हुआ है। तो पहला डोमेन Physical है, Physical रिलेट कर रहा है हमारा बॉडी से। बॉडी में क्या क्या चीज़ें होगी, एक तो ग्रोथ चलेगी और एक क्या चलेगी, Decay चलेगी। दूसरा जो डोमेन है वो रिलेट करेगा Cognitive, Cognitive मतलब ब्रेन से रिलेट है। अच्छा, तो यहाँ पे बच्चे की क्या थिंकिंग प्रोसेस और Imagination पावर को देख रहे हैं। फिर है हमारे पास क्या, Socio Emotional. Socio Emotional जो डोमेन है, अच्छा यहाँ पे ये फ्रेंड्स बनाएगा, फ्रेंड्स के बाद बाद क्या होगा कि उसे सही और गलत में यहाँ ज़्यादा पहचान नहीं होती, तो हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए, बच्चे की हेल्प करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, एज अ टीचर भी और एज अ पेरेंट्स भी। फिर अब देखेंगे कि जो development हुआ है, Physical development की ही बात कर रहे हैं कि Physical जो development हुआ है उसके कौन-कौन से कारण थे। एक तो Maturation है, ठीक है, अच्छा Maturation का भी कारण कौन है, Maturation का कारण है Heredity। दूसरा है Learning, कि जो वो सीख रहा है, सीखता कहाँ से, अपने Environment से। Environment से देखो क्या वो सीखता क्या है, लिखना भी सीखेगा Environment से, वो दौड़ना भी सीखेगा अपने Environment से, वो क्रिकेट खेलना भी कहाँ से सीखेगा, अपने Environment से। तो इन सब चीज़ों में भी क्या हो रहा है, उसका Physical development हो रहा है। साथ के साथ कि अब कौन-कौन सी Motor skills हैं, Motor skills कौन सी हो गई, एक तो फाइन हो गई, एक हो गई हमारे पास ग्रॉस। अच्छा, फाइन का काम क्या है, स्मॉल मसल्स हैं। ये किस लिए यूज़ होती हैं, ये उन कामों को करने के लिए यूज़ होती हैं जहाँ पे हमें क्या लेस एफर्ट लगाने पड़ते हैं। अच्छा, ग्रॉस क्या होती है, लार्ज मसल्स हैं। इनका यूज़ कहाँ है, इनका यूज़ होता है जहाँ पे हमें ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत होती है। फिर हम नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखेंगे कि कौन-कौन से प्रिंसिपल्स है Physical Growth के, तो हम लिखेंगे अच्छा पहला तो Cephalocaudal है, दूसरा क्या है Proximodistal है, तीसरा क्या है Gross to fine है। अब ये क्या है, ये हम लिख लेंगे Cephalocaudal क्या है हमारा हेड से लेकर टो है, ये क्या है हमारा सेंटर से लेकर बाहर की तरफ है, और Gross to fine क्या है कि लार्ज मसल से हमें स्मॉल मसल्स की तरफ जाना है।